Hello students, how are you? आज की hindi कक्षा में आप सबका स्वागत है। अब सब बच्चे अपनी hindi की उमंग बुक का पाठ बारह परवरिश निकाल लीजिए। बच्चों, पिछले सेशन में आपने इस पाठ की रीडिंग की और दो परिवारों के द्वारा की गई बच्चों की परवरिश का अंतर तथा उससे उत्पन्न परिणामों के बारे में जाना। बच्चों, अब हम बढ़ते हैं अभ्यास कार्य की ओर। लिखने की बारी हमारी पहली एक्सरसाइज है। प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए। हमारा पहला प्रश्न है, आज के संदर्भ में बच्चे क्या चाहते हैं? तो बेटा, हम कीवर्ड्स की सहायता से इस प्रश्न को हल करेंगे और हमारे कीवर्ड्स हैं नेम और फेम। न को ए म नेम, बड़ा ओ र और फ को ए म फेम। तो इस प्रश्न का उत्तर बना, आज के संदर्भ में बच्चे नेम और फेम चाहते हैं। बच्चों, बाकी के प्रश्नों की अब मैं रीडिंग करूंगी और इनकी डिस्कशन लेसन की रीडिंग के दौरान हो गई थी। अब इन प्रश्नों के उत्तर आपने खुद हल करने हैं। हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, माता-पिता को किस हद तक बच्चों का साथ देना चाहिए? नेक्स्ट, क्या बच्चों की बढ़ती हुई उम्मीदें सही हैं? नेक्स्ट, किस तरह की शिक्षा आज के समय में ज़रूरी है? बच्चों, अब हम बढ़ते हैं एक्सरसाइज नंबर टू, प्रश्नों के उत्तर विस्तार से लिखिए, लॉन्ग आंसर। हमारा पहला प्रश्न है, स्नेहा किस बात के प्रति सतर्क रहती थी? तो बच्चों, कीवर्ड्स की सहायता से मैं आपको इसका उत्तर लिखना बताऊंगी। बाकी के प्रश्नों की मैं रीडिंग करूंगी और वे आपने खुद करने हैं। फर्स्ट प्रश्न के कीवर्ड्स हैं सही परवरिश, प र व र को छोटी ई श, परवरिश। तो बेटा, इसका आंसर हम इस प्रकार लिखेंगे, स्नेहा बच्चों की सही परवरिश के प्रति सतर्क रहती थी। बच्चों, बाकी के प्रश्नों की अब मैं रीडिंग करूंगी। आज के माता-पिता किस चीज़ में व्यस्त हैं? नेक्स्ट, स्नेहा और कविता के पालन पोषण में क्या फ़र्क था? नेक्स्ट, रोहन और आकांक्षा राह क्यों भटक गए थे? नेक्स्ट, स्कूल प्रिंसिपल ने कविता को क्या बात बताई? नेक्स्ट, क्या समय रहते कविता ध्यान देती तो रोहन और आकांक्षा बिगड़ने से बच सकते थे? अपने विचार लिखिए।
अब सब बच्चे अपनी hindi की कॉपी निकाल लीजिए और मैं आपको कॉपी पर लिखने का ढंग बताऊंगी। सब बच्चे सबसे पहले लिखेंगे तिथि, दूसरी ओर कक्षा कार्य, पाठ बारह, परवरिश, एक्सरसाइज नंबर थ्री, आशय स्पष्ट कीजिए। तो बेटा मैं आपको कीवर्ड्स की सहायता से आशय स्पष्ट करना बताऊंगी। बच्चों सबसे पहले हम मार्जिन लाइन में लिखेंगे संकेत, स अनुस्वार क ए त, संकेत। तो संकेत हम लिखेंगे बबूल बोकर आम नहीं पा सकते। मार्जिन लाइन में फिर हम लिखेंगे आशय और उसके कीवर्ड्स इस प्रकार हैं। प्रस्तुत, प के पैर में पदेन, आधा स त उ त, प्रस्तुत। उमंग, उ म के ऊपर अनुस्वार ग, उमंग। परवरिश, प र व र इ श, परवरिश। नेक्स्ट वर्ड है नीरू बत्रा। कहावत, क ह आ व त, कहावत। बबूल, आमों, माता पिता, परवरिश, बच्चों, ब आधा च च ओ अनुस्वार। सफल, उज्जवल, उ आधा ज आधा ज व ल, भविष्य, ब व इ आधा श य, भविष्य। बच्चों अब कीवर्ड्स की सहायता से मैं आपको इस पंक्ति का भाव लिखना बताऊंगी। प्रस्तुत पंक्ति हमारी hindi की पाठ्यपुस्तक उमंग में से पाठ परवरिश की है। इसकी लेखिका नीरू बत्रा जी हैं। यह एक कहावत है। इसका अर्थ यह है कि जिस प्रकार बबूल का पेड़ उगाकर हम उससे फल रूप में आमों की आशा नहीं कर सकते, उसी प्रकार माता-पिता द्वारा सही परवरिश ना दिए जाने पर बच्चों के सफल और उज्जवल भविष्य की आशा नहीं की जा सकती। बच्चों अब हम बढ़ते हैं दूसरे आशय की ओर। फल वाले घने वृक्ष से क्या मतलब है? तो बच्चों मैं आपको कीवर्ड की सहायता से इसे लिखना बताऊंगी। सबसे पहले हम लिखेंगे संकेत, फल वाले घने वृक्ष से क्या मतलब है। फिर हम लिखेंगे मार्जिन लाइन में आशय और हमारा पहला कीवर्ड होगा प्रस्तुत। प के पैर में पदेन, आधा स त को छोटा उ त, प्रस्तुत। नेक्स्ट वर्ड है उमंग, परवरिश, नीरू बत्रा, छायादार, छ आ य आ द आ र, परोपकार, प र क ओ प क आ र, परोपकार। नेक्स्ट वर्ड है सुख, स उ ख, सुख। बच्चों, सही, परवरिश, गुणों, ग उ अ ओ अनुस्वार। सात, परोपकारी, प र ओ प क आ र ई, परोपकारी।
बच्चों, अब हम कीवर्ड्स की सहायता से इस पंक्ति का भाव इस प्रकार लिखेंगे। जिस प्रकार फलदायक छायादार पेड़ परोपकार हेतु छाया और फल के रूप में सुख पहुंचाते हैं, उसी प्रकार स्नेहा और कमल भी अपने बच्चों की सही परवरिश करके और अन्य गुणों के साथ परोपकारी बनना भी सिखा रहे थे। बच्चों, अब हम बढ़ते हैं एक्सरसाइज नंबर फोर, सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। बच्चों, आपकी सुविधा के लिए एक मैं आपको हल करना बताऊंगी, बाकी की मैं रीडिंग करूंगी और यह आपने खुद करने हैं। हमारा पहला सेंटेंस है, आज के बच्चे सबसे अधिक क्या पसंद करते हैं? तो बच्चों, यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। माता-पिता का साथ, बड़ों की सलाह मानकर अपने अंदर परिवर्तन लाना, अकेले रहकर अपनी दुनिया में मस्त रहना। तो बच्चों, इसका उत्तर होगा अकेले रहकर अपनी दुनिया में मस्त रहना। बाकी की अब मैं रीडिंग करूंगी। नेक्स्ट, शिवांश और देवांश क्या करते थे? माता-पिता को तंग करते थे, पढ़ाई पर ध्यान देते थे, फालतू खर्च करते थे। नेक्स्ट, स्नेहा बच्चों को क्या सिखाती थी? दूसरों को बेइज्जत करना, सिर्फ अपने बारे में सोचना, सबको प्यार बांटना व सम्मान देना। नेक्स्ट, कविता किस चीज़ की होड़ में लगी थी? बच्चों को कामयाब बनाने में, अधिक से अधिक पैसा कमाने में, अपने दोस्तों में अच्छी स्थिति बनाने में। बच्चों, अब हम बढ़ते हैं भाषा की बात की ओर। हमारी पहली एक्सरसाइज है, निम्न वाक्यों में क्रिया विशेषण शब्दों को रेखांकित कीजिए व उचित भेद पर सही लगाइए। बच्चों, मैं आपके साथ सबकी डिस्कशन करूंगी और एक मैं लिखने का ढंग बताऊंगी, बाकी के आपने खुद रेखांकित करने हैं। यहाँ से वहाँ तक पानी ही पानी है, तो इसके दो ऑप्शंस दिए गए हैं, परिमाणवाचक, स्थानवाचक। तो इसका उत्तर होगा परिमाणवाचक। सब बच्चे इसको अंडरलाइन करें और सही का निशान लगाएं। नेक्स्ट है, मैं सुबह घूमने जाऊंगी, कालवाचक क्रिया विशेषण। नेक्स्ट, आकांक्षा तेज दौड़ती है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। नेक्स्ट, तारे टिमटिम करके चमक रहे हैं, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। हम प्रतिदिन स्कूल जाते हैं, कालवाचक क्रिया विशेषण। और अंतिम, दाएं बाएं देखकर सड़क पार करें, ये है हमारा स्थानवाचक क्रिया विशेषण।
बच्चों, अब हम बढ़ते हैं एक्सरसाइज नंबर टू की ओर। समुच्चय बोधक शब्दों से वाक्य पूरे कीजिए। तो बच्चों, मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी और एक लिखने का ढंग भी बताऊंगी, बाकी के आपने खुद लिखने हैं। हमारा पहला सेंटेंस है, तुम्हें प्रतिदिन पढ़ना डैश खेलना चाहिए। तो बच्चों, यहाँ पर समुच्चय बोधक शब्द आएगा तथा, त, थ, आ। बाकी की अब मैं रीडिंग करूंगी और आप खुद लिखेंगे। नेक्स्ट, बाहर वर्षा हो रही है डैश समोसे खाने का मन हो रहा है, तो इसमें आएगा इसलिए। नेक्स्ट, बच्चे को दूध दे दो ताकि वह चुप हो जाए। नेक्स्ट, आरव मेहनत करो अन्यथा असफल हो जाओगे। नेक्स्ट, राधा और मीरा कृष्ण की भक्ति में लीन हैं। बच्चों, अब हम बढ़ते हैं एक्सरसाइज नंबर तीन, दूसरी भाषा में आए सभी शब्दों के लिए hindi शब्द लिखिए। तो बच्चों, इन सभी शब्दों की डिस्कशन मैं आपके साथ करूंगी और एक मैं लिखने का ढंग बताऊंगी, बाकी के आप खुद लिखेंगे। हमारा पहला वर्ड है प्रिंसिपल, मुख्य अध्यापक। म उ आधा ख य आ आधा ध य आ प क। हमारा नेक्स्ट वर्ड है अपॉइंटमेंट, नियुक्ति। न ई आधा य छोटा उ आधे क क छोटी ई त। नेक्स्ट वर्ड है पब्लिक डीलिंग, सार्वजनिक व्यवहार। स आ व ऊपर रेफ ज न ई क, सार्वजनिक व्यवहार। आधा व य व ह आ र। नेक्स्ट वर्ड है पेरेंट्स, माता पिता। नेक्स्ट वर्ड है सोशल, सामाजिक। स आ म आ ज ई क, सामाजिक। नेक्स्ट वर्ड है स्कूल, विद्यालय। व ई द के पैर में हलंत य आ ल य, विद्यालय। हमारा नेक्स्ट वर्ड है मसरूफ। म स र उ फ नुक्ता चिन्ह, मसरूफ मीन्स व्यस्त। आधा व य आधा स त। नेक्स्ट वर्ड पार्टीज। प आ ट क बड़ी ई ऊपर रेफ ज, ज के पैर में जो बिंदी है उसे नुक्ता चिन्ह कहते हैं। मीन्स दावतें। द आ व त ए अनुस्वार। नेक्स्ट वर्ड है ग्रेजुएशन, स्नातक स्तर की पढ़ाई। आधा स न आ त क स्नातक, आधा स त र स्तर, प ड़ आ बड़ी ई पढ़ाई।
बच्चों, अब हम बढ़ते हैं एक्सरसाइज नंबर चार, रचना के आधार पर उचित वाक्य पर सही लगाइए। बच्चों, मैं आपके साथ सारे वाक्य डिस्कस करूंगी और एक लिखने का ढंग बताऊंगी, बाकी के आपने खुद लिखने हैं। हमारा पहला सेंटेंस है, तुम यहाँ आओ और मुझे साथ लेकर जाओ। बच्चों, यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिए गए हैं, सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य। तो इसका उत्तर होगा संयुक्त वाक्य। सभी बच्चे संयुक्त वाक्य के नीचे अंडरलाइन करेंगे और टिक लगाएंगे। हमारा नेक्स्ट वाक्य है, रेहान एक अच्छा लड़का है और इसके ऑप्शंस हैं संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य और सरल वाक्य। तो इसका उत्तर होगा सरल वाक्य। बच्चों, अब हम बढ़ते हैं एक्सरसाइज नंबर पाँच, मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। बच्चों, मैं आपके साथ मुहावरों के अर्थ और वाक्य डिस्कस करूंगी, परंतु आपने मेरे वाले वाक्य प्रयोग न करके अपनी शब्दावली का प्रयोग करना है। आपकी सुविधा के लिए एक मीनिंग मैं आपको लिखना बताऊंगी, बाकी के आप खुद लिखेंगे और मैं डिस्कस करूंगी। बच्चों, हमारा पहला मुहावरा है आंखों का तारा मीन्स बहुत प्यारा। आधा प य आ र आ प्यारा। इसका वाक्य हम इस प्रकार बनाएंगे, बच्चे अपनी माता पिता की आंखों के तारे होते हैं। हमारा नेक्स्ट मुहावरा है दांतों तले उंगली दबाना, अर्थ बहुत हैरान होना। इसका वाक्य हम इस प्रकार लिखेंगे, सर्कस में भालू को मोटरसाइकिल चलाते देख सब लोग दांतों तले उंगली दबाने लगे। नेक्स्ट, हाथ बढ़ाना, मदद करना। गरीबों की मदद के लिए हमेशा हाथ बढ़ाना चाहिए। नेक्स्ट, चिकनी चुपड़ी बातें करना, खुशामद करना। इसका वाक्य, जो चिकनी चुपड़ी बातें करते हैं उन्हें लोग सम्मान की नज़रों से नहीं देखते। नेक्स्ट, पैरों तले ज़मीन खिसकना, घबरा जाना। रामलाल व्यापारी को जब यह पता चला कि वह दिवालिया हो गया है तो उसके पैरों तले ज़मीन खिसक गई। बच्चों, मुझे आशा है कि मेरे द्वारा पढ़ाया गया पाठ परवरिश आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। सभी बच्चों ने इस पाठ की दोहराई करनी है। धन्यवाद। Good bye.